जय हिंद दोस्तों and a very good evening. तो प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप सब स्क्रीन पर देख रहे हो, class 12th English grammar के ऐसे तीन टॉपिक्स मैं आपको बताने वाला हूं जो कि English grammar का 2023 में आपको पूरा का पूरा 8 नंबर पक्का करा देगा। ये जो तीन टॉपिक अगर आप पढ़ लेते हो ना ध्यान से, तो 2023 के एग्जाम में आपका 8 नंबर फिक्स हो जाएगा। वो 8 नंबर आपका कहीं कटने वाला नहीं है। ये तीनों टॉपिक आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। तो क्या-क्या टॉपिक है, तो देखो पहला जो टॉपिक है ना एंटोनिम से मैं 5 क्वेश्चन बताऊंगा, जो कि 5 क्वेश्चन में से 3 नंबर आएंगे। 3 आप ऐसे आंसर दोगे तो 3 नंबर आपको मिल जाएंगे। synonyms के 6 क्वेश्चन जो कि 3 नंबर के लिए होते हैं वो भी आपका देखेंगे। और syntax से 4 क्वेश्चन देखेंगे जिसमें कि 2 नंबर का आता है। तो आपका ये अगर आप 5 6 11 4 15 टोटल 15 क्वेश्चन आपके 8 नंबर को ऐसे मुकम्मल कंप्लीट कर देगा 2023 एग्जाम के लिए। अगर आप चाहते हैं बहुत बेहतरीन तरीके से एग्जाम में रिजल्ट करना इंग्लिश में, तो इस वीडियो को अंत तक पूरा देखिए। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के, बहुत ही ज़्यादा देर हो गया। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। पहला स्टार्ट करते हैं, ध्यान से देखिएगा।
सबसे पहला हमारा आता है बच्चों antonyms, जिसमें मैं आपको पांच महत्वपूर्ण antonyms के बारे में बताऊंगा। अब ये पांचों क्या हैं इनको पहले समझिए। सबसे पहला antonyms का मतलब होता है बच्चों तीन नंबर का पूछा जाता है, थ्री मार्क का आपके बोर्ड परीक्षा में, ठीक है। तो क्या होता है स्टूडेंट, आपका ऐसे दिया रहेगा, ठीक है, इसका आपको antonyms लिखना है। antonyms का मतलब होता है विलोम शब्द। जैसे ये दिया गया है इसका विलोम क्या होगा, ठीक है, उल्टा। जैसे देखिए फर्स्ट आपका आता है बच्चों एंशियंट। एंशियंट का मतलब होता है प्राचीन या फिर पुराना, ठीक है, समझ में आया। हिंदी आप समझते चलिएगा तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो देखिए अब इसका विलोम शब्द क्या होगा, इसका उल्टा क्या होगा बच्चों, वो आप लिख सकते हैं मॉडर्न। अब मॉडर्न का मतलब बच्चों होता है आधुनिक या फिर नया, ठीक है। तो एंशियंट का मतलब प्राचीन या पुराना, तो मॉडर्न का मतलब नया या फिर स्टूडेंट आधुनिक, ठीक है। तो ये आपका इसी प्रकार से होगा, इसका जस्ट उल्टा यहां पर विलोम शब्द लिखा जाएगा। हिंदी भी समझते चलिएगा तभी आपके समझ में अच्छे से आएगा। दूसरा देखिए बच्चों है बैरन। बैरन का मतलब होता है बंजर। जैसे खेत बंजर होते हैं तो उन्हें हम इंग्लिश में कहते हैं बैरन, ठीक है। तो बैरन का जो हिंदी होगा बच्चों, बैरन का हिंदी होगा बंजर, और इसका जो antonyms होगा वो होगा स्टूडेंट फर्टाइल। फर्टाइल यानी कि उपजाऊ। उपजाऊ, जैसे खेत बंजर होता है तो उसमें फसल नहीं उगती है, अगर उपजाऊ है तो उसमें अच्छी फसल उगती है। तो बैरन का जो होगा स्टूडेंट antonyms होगा फर्टाइल, ठीक है। ऐसे मैं आपको antonym, synonyms and syntax तीनों को एक ही video में बताऊंगा। तो बच्चों हमारा तीसरा इंपॉर्टेंट आता है, हम पांच देखेंगे इस video में, डिमांड। अब डिमांड का मतलब होता है स्टूडेंट मांग। किसकी डिमांड क्या है, यानी कि इनका मांग क्या है, क्या मांग रहे हैं ये। तो डिमांड का मतलब होता है मांग, और इसका अगर हम लोग देखें स्टूडेंट तो इसका होता है सप्लाई।
सप्लाई का मतलब मतलब होता है, हिंदी होता है आपूर्ति। आपको हिंदी नहीं लिखना है बोर्ड परीक्षा में, लेकिन ये मैं आपको समझाने के लिए इसका हिंदी भी बता दे रहा हूं ताकि अच्छे से आप समझ सकें। तो डिमांड का मतलब होता है मांग और सप्लाई का मतलब होता है आपूर्ति। उन्होंने मांगा और किसी ने उसे पूर्ण किया, उसे आपूर्ति किया, ठीक है। तो ये इसका उल्टा होगा, antonyms होगा। हम देखते हैं अपना चौथा इंपॉर्टेंट antonyms क्या है, फ्रीडम। अब फ्रीडम का मतलब क्या होता है स्टूडेंट, आजादी। तो आजादी, फ्रीडम का जो विलोम शब्द होगा, जो antonyms होगा, वो होगा स्टूडेंट स्लेवरी, ठीक है। तो फ्रीडम का जो होगा बच्चों स्लेवरी होगा। अब फ्रीडम का हिंदी होता है आजादी, तो स्लेवरी का हिंदी होता है गुलामी, ठीक है। तो एक दूसरे का ये दोनों विपरीत हैं, ठीक है। गुलामी और आजादी एक दूसरे के विपरीत हैं। तो फ्रीडम का मतलब गुलाम आजादी और स्लेवरी का मतलब गुलामी। तो ये एक दूसरे के antonyms हैं, ठीक है। तो ऐसे आप लोग लिख सकते हैं। चौथा देखिए बच्चों हमारा पांचवा आता है जो कि लास्ट है, ब्रेवरी। अब ब्रेवरी का मतलब होता है स्टूडेंट वीरता से, यानी कि ब्रेवरी, ब्रेव का मतलब होता है बहादुर और ब्रेवरी का मतलब होता है वीरता, ठीक है। अब इसका स्टूडेंट ब्रेवरी का आपका क्या होगा, इसका विलोम शब्द कवर्डाइस, कवर्डाइस। अब यहां पर ब्रेवरी का हिंदी हुआ वीरता, तो कवर्डाइस का मतलब होगा स्टूडेंट कायरता, ठीक है। कवर्डाइस का मतलब होगा कायरता। तो ये आप इस प्रकार से विलोम लिख सकते हैं। जैसे कि आपको मैं पांचों विलोम इकट्ठा दिख, दिख रहा होगा तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लेकर ले सकते हैं या फिर इसे आप लोग नोट भी कर सकते हैं, ठीक है। अभी मैं आपको थोड़ा सा दोबारा बताऊंगा अच्छे से, तो इतना आपको I hope कि समझ में आ चुका होगा। और आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको इसमें से कितने पता थे antonyms, ठीक है। अब दूसरा हमारा आता है बच्चों synonyms के बारे में। synonyms का मतलब होता है समानार्थी शब्द, यानी कि इसी के समान अर्थ जो रखते हों। ये भी आपके board exam में तीन मार्क का पूछा जाता है, ठीक है। अब इसे भी हम क्लियर कर लेते हैं। सबसे पहला हमारा आता है बच्चों कन्फेस, ठीक है। तो कन्फेस का हिंदी क्या होता है स्टूडेंट, स्वीकार करना, ठीक है। कन्फेस का हिंदी होता है स्वीकार करना। तो कन्फेस का जो आपका होगा स्टूडेंट सिनोनिम, सिनोनिम का मतलब होता है समानार्थी शब्द। इसका समानार्थी शब्द होगा एडमिट या फिर एक्सेप्ट। एक्सेप्ट मतलब भी स्वीकार करना होता है, ठीक है। तो कन्फेस का मतलब स्वीकार करना, एक्सेप्ट का मतलब भी स्वीकार करना होता है, या एडमिट भी आप लिख सकते हैं, दोनों में से कोई एक लिख सकते हैं synonyms में, ठीक है। तो ये आपका स्टूडेंट एक नंबर समझ लीजिए क्लियर। कन्फेस का मतलब होता है स्वीकारना, एडमिट का या एक्सेप्ट का मतलब भी स्वीकारना होता है, यानी कि दोनों एक दूसरे के समान अर्थ रखते हैं, बस क्या है इंग्लिश का जो वर्ड है वो भिन्न भिन्न है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, दूसरा अपना देखते हैं, छह महत्वपूर्ण synonyms हम देखेंगे इस video में। तो दूसरा हमारा आता है बच्चों डाइजेस्टर, ठीक है। दूसरा जो हमारा स्टूडेंट वो है डाइसेस्टर।
यहां पर स्टूडेंट डाइसेस्टर का जो मतलब होता है, मीनिंग होता है, वो होता है आपदा। अब आपदा का जो होता है स्टूडेंट, दो सिनोनिम्स आप लिख सकते हैं। एक है कैलामिटी, कैलेमिटी, इसका मतलब भी आपदा होता है, और दूसरा है बच्चों मिस फॉर्च्यून, मिस फॉर्च्यून। मैं दो क्यों बता रहा हूं, ताकि आप दोनों में से किसी एक को तो लर्न करें, कोई एक तो आप लिख लें। अगर board exam में पूछा जाए, उल्टा भी पूछा जा सकता है कि कैलेमिटी का जो है आप सिनोनिम्स बताइए, तो आप डायसेस्टर या फिर मिस फॉर्च्यून लिख सकते हैं। तो दोनों में से एक तो आपको याद हो जाएगा। तो कुछ मैं एक बताऊंगा, कुछ दो बताऊंगा, ताकि आपको याद करने में आसानी हो। तीसरा आपका आता है बच्चों एरर। एरर का मतलब होता है त्रुटि या फिर गलती, ठीक है। अब एरर का तो बहुत सारे लोग जानते होंगे क्या होगा सिनोनिम्स। मिस्टेक, मिस्टेक का मतलब भी स्टूडेंट गलती ही होता है या त्रुटि ही होता है। तो आप लोग एरर का जो है मिस्टेक लिख सकते हैं, ये एक दूसरे के समानार्थी शब्द है, सिनोनिम्स है, ठीक है। तो एरर का मतलब होता है त्रुटि और मिस्टेक का मतलब भी गलती ही होता है। तो ये था स्टूडेंट आपका तीसरा इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स। अब हम देखते हैं अपना चौथा इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स क्या है। बच्चों हमारा चौथा सिनोनिम्स जो है इंपॉर्टेंट वो है हम्बल। अब हम्बल का मतलब होता है स्टूडेंट नम्र या फिर विनीत, ठीक है। नम्र भी आप कह सकते हैं, जैसे नम्र आदमी है, विनीत है, तो ये सब आप हम्बल का अर्थ कह सकते हैं। तो हम्बल का जो हमारा स्टूडेंट होता है वो होता है मीक भी आप लिख सकते हैं, मीक, एंड एक और लिख सकते हैं जो है स्टूडेंट सबमिसिव, सबमिसिव, ठीक है। तो हम्बल का जो होता है स्टूडेंट हिंदी विनीत या फिर नम्र, और इसका होगा स्टूडेंट सिनोनिम मीक या सबमिसिव, दोनों में से कोई एक आप लिख सकते हैं। हमारा पांचवा इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स आता है टिमिड। टिमिड का मतलब होता है स्टूडेंट डरपोक, ठीक है, या फिर बुजदिल। अब इसका जो है आप उल्टा कैसे लिखेंगे, तो इसका जो होता है स्टूडेंट कवर्ड होता है। कवर्ड का मतलब भी डरपोक होता है या फिर कायर, बुजदिल, कुछ भी आप कह सकते हैं, ठीक है। तो टिमिड का जो होगा स्टूडेंट डरपोक या फिर बुजदिल, ठीक है, डरपोक आदमी जैसे होता है, ऐसे टिमिड का हिंदी डरपोक होता है, और कावर्ड का मतलब भी वही होता है, ठीक है। तो यह था आपका स्टूडेंट पांचवा इंपॉर्टेंट सिनोनिम। छठवां क्या है, ट्रिम्फ। ट्रिम्फ का मतलब होता है विजय, ठीक है, जैसे किसी युद्ध में विजय पा लेना, तो उसका जो होगा स्टूडेंट सिनोनिम्स वो होगा विक्ट्री। विक्ट्री का मतलब भी विजय ही होता है, तो ट्रिम्फ का जो सिनोनिम्स है वो विक्ट्री होगा, ठीक है। तो ये समझ में आया। तो ये थे स्टूडेंट आपके इंपॉर्टेंट antonyms एंड synonyms. अब हम देखेंगे अपना इंपॉर्टेंट syntax क्या है। syntax में क्या होता है बच्चों, मैंने आपको ऑलरेडी एक वीडियो बनाया syntax पर, जाकर देख सकते हैं आप लोग। इसका मतलब होता है कि इसमें जो थोड़ी बहुत गलतियां होती है सेंटेंसेस में, उनको आपको सुधारना होता है। जैसे देखिए डू नॉट मेक नॉइज। अब इसमें गलती क्या है, बहुत सारे बच्चे नहीं जान सकेंगे, नहीं पकड़ सकेंगे गलती को। तो क्या है इसमें, देखिए गलती, तो डू नॉट मेक नॉइज, तो इसमें एक गलती है स्टूडेंट, वो गलती क्या है, do not मेक और मेक ये नॉइज, मेक नॉइज के बीच में ए लगता है, तो do not make a noise, ठीक है, यही गलती थी, ये के कारण ये सेंटेंस आपका गलत था। इसका हमें syntax बनाना था जहां हमें मेक और नॉइज के बीच में ए लगाना था, तो do not make a noise. अब ये सेंटेंस आपका बिल्कुल राइट है और यही आपका सही है, ऐसे ही आपको लिखना होता है। दूसरा देखिए बच्चों, sun rises in the east. अब sun rises in the east का क्या होगा बच्चों, बहुत सारे बच्चे कहेंगे ये सही है, लेकिन ये सही नहीं है। द सन यहां पर रहेगा, द सन, और बाकी आपको वही उतार देना है एकदम, ठीक है, छाप देना है इन द ईस्ट, ठीक है, तो ये आपका यही सही हो जाएगा, the sun rises in the east, तो ये आपका क्लियर है, ठीक है। तो ये है स्टूडेंट आपका एकदम अच्छा सा syntax. दूसरा जो कि इंपॉर्टेंट है, दोनों आप लोग समझ चुके होंगे। तीसरा देखिए बच्चों, इसमें भी बहुत सारे बच्चे गलतियां नहीं समझ पाएंगे, कौन सी गलती है इसमें। देखिए why you were absent last Monday, बहुत सारे बच्चे कहेंगे ये तो एकदम सही वाक्य है, बट स्टूडेंट जब व्हाई आगे लग जाता है तो यू के बाद बेयर नहीं लगता, यू के आगे बेयर लगता है। व्हाई वियर यू पता होगा आपको, ठीक है, why were you absent last Monday, तुम लास्ट मंडे को जो है अनुपस्थित क्यों थी, लास्ट मंडे, और पीछे आपको क्वेश्चन मार्क का चिन्ह लगा देना है, ठीक है, ये आपका सही होगा और यही बनेगा आपका syntax. ऐसे ही वाक्यों को शुद्ध करना ही syntax कहलाता है। अब देखिए why you were absent last Monday, तो why were you absent last Monday आप लोग लिख सकते हैं और यही आपका सही होगा। चौथा देखिए बच्चों हमारा क्या है, he went to Lucknow by a car. अब देखिए बच्चों थोड़ी सी गलती के कारण ये वाक्य आपका गलत है, ही वेंट टू लखनऊ, ठीक है, लखनऊ, लखनऊ बाई, अब ये कार यहां पर आपका नहीं रहेगा, सिर्फ और सिर्फ कार ही रहेगा। तो यहां पर देखिए दो बार दो सेंटेंसेज आए जिसमें ये की गलती हुई, कहीं पर ये नहीं था तो कहीं पर ये था, लेकिन लगाना नहीं चाहिए था। देखिए he went to Lucknow by a car, ये गलत है, he went to Lucknow by car, ये सही है। तो स्टूडेंट आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को अच्छे से तैयार कर लेंगे, इसमें से काफी क्वेश्चन जो है पूछे जा सकते हैं आपके बोर्ड परीक्षा में, तो इस वीडियो को आप लोग देखकर नोट कर लीजिएगा कुछ, ठीक है। तो स्टूडेंट आई होप कि आप लोगों ने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। और आप लोग ये जरूर बताइएगा कि आपको इनमें से कौन-कौन से आंसर किस-किस के पता थे। तो स्टूडेंट इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, तब तक के लिए thank you and take care.